गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरा गुरु साक्षात परब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। आपको भी जरूर इस मंत्र ने तुरंत अपने गुरु का स्मरण करवा दिया होगा। भारतीय संस्कृति में गुरु को भगवान के समान दर्जा दिया जाता है। एक बच्चे के सफल जीवन के बीच माता-पिता के साथ-साथ गुरु का भी बहुत बड़ा योगदान होता है। आषाढ़ शुक्ल की पूर्णिमा को गुरु पूर्णिमा भी कहा जाता है, जो इस वर्ष आज यानी 13 जुलाई को है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन अपने गुरु का आशीर्वाद लेने से जीवन में सुख, शांति, धन-संपत्ति और वैभव बना रहता है। हिंदू मान्यताओं के मुताबिक आषाढ़ मास की पूर्णिमा पर महर्षि वेद व्यास का जन्म हुआ था। वेद व्यास को हम महाज्ञानी के रूप में संबोधित करते हैं। इसके लिए उनके भक्तों द्वारा उनकी पूजा की जाती है। कहा जाता है कि उन्होंने ही वेदों को चार भाग में बांटा था: ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ये ऋषि पराशर और देवी सत्यवती के पुत्र थे, जिन्होंने महाभारत लिखकर हिंदुत्व के इतिहास में अहम भूमिका निभाई थी। इसलिए गुरु पूर्णिमा को व्यास पूर्णिमा भी कहते हैं। गुरु शब्द का अर्थ होता है अंधकार को हटाना। इसलिए गुरु वो होता है जो अज्ञान को दूर करके लोगों के जीवन में ज्ञान का संचार करता है। व्यक्ति के जीवन में मोक्ष प्राप्ति और जीवन के हर कठिन मार्ग पर दिशा निर्देश देने के लिए गुरु का साथ बहुत महत्वपूर्ण होता है। हालांकि गुरु कौन होता है, इसकी कोई निश्चित परिभाषा कभी नहीं हो सकती, परंतु हिंदू धर्म में गुरु होने की कुछ प्रमुख शर्तें जरूर बताई गई है, जिनमें शांत, कुलीन, विनीत, पवित्र आत्मा, शिष्टाचार, ध्याननिष्ठ और सुबुद्धि एकत्र है। इस दिन का बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध से भी गहरा संबंध है। माना जाता है कि बोधि वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त करने के पश्चात उन्होंने इसी दिन अपना पहला उपदेश यानी प्रवचन दिया था। दिलचस्प बात यह है कि जैन धर्म का पालन करने वालों के लिए भी गुरु पूर्णिमा एक महत्वपूर्ण दिन है और ऐसा इसलिए है क्योंकि 24वें जैन तीर्थंकर भगवान महावीर ने कैवल्य मतलब मोक्ष प्राप्ति करने के बाद गणधर इंद्रभूति गौतम यानी कि गौतम स्वामी को अपना पहला शिष्य बनाया था। News desk report, Asom Aditya.